Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, कर्नाटका स्टेट के रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट अपलोड की लास्ट डेट 12 नवंबर 2020 है। इसका रजिस्ट्रेशन दो पार्ट में कंप्लीट होता है, एक तो रजिस्ट्रेशन करके पेमेंट करना और दूसरा डॉक्यूमेंट अपलोड करना। अभी रजिस्ट्रेशन और पेमेंट में तो कोई problem नहीं आ रही है, मगर डॉक्यूमेंट अपलोड में स्टूडेंट को problem आ रही है। इसमें जब डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो हमें टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आईडी प्रूफ और इसके साथ जो हमने रजिस्ट्रेशन किया है, ये कर्नाटका का रजिस्ट्रेशन करके पेमेंट किया है, उसकी पीडीएफ भी अपलोड करनी होती है। मगर ये एप्लीकेशन फॉर्म अभी प्रिंट नहीं हो रहा है, तो इस प्रकार की problem आ रही है। तो इसका प्रिंट करने के लिए आप जैसे इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके आपने यहाँ पर यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद में लॉगिन करना है, लेकिन ये लॉगिन नहीं हो पा रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका पार्ट वन, आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। तो इस प्रकार का मैसेज आ रहा है। यहाँ पर ये प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट नहीं हो रहा है। तो जैसे ही हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड पर जाते हैं, यहाँ पर ऑनलाइन अपलोडिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का ये लॉगिन पेज आता है। लॉगिन पेज में जैसे ही हम यूज़र आईडी और पासवर्ड डालते हैं तो उसमें आगे इनवैलिड यूज़र आईडी और पासवर्ड दिखाता है, या फिर जब इस प्रकार का ऑप्शन आता है इंस्ट्रक्शन फॉर डॉक्यूमेंट्स अपलोड का आ जाता है। इसके बाद में प्रोसीड टू लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का ये लॉगिन पेज आता है। और उसके बाद में हमें जब भी इसमें हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की करते हैं तो इस प्रकार का ये कैप्चा कोड इसमें शो नहीं होता है। डॉक्यूमेंट्स जैसे ही अपलोड करने की कोशिश करते हैं तो कैप्चा कोड शो नहीं होता है, तो ये problem आ रही है। इसमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो पा रहे हैं। किसी किसी के डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने का ऑप्शन आ रहा है तो वहाँ पर उसको एप्लीकेशन फॉर्म में सबमिट करने के लिए वो एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रही है। तो इस प्रकार की problem हर स्टूडेंट के साथ ही आ रही है। तो आप इसकी वेबसाइट पर visit करते रहें, प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर आप क्लिक करके प्रिंट लेने के लिए ये देखते रहें कि प्रिंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। वैसे मैंने इसके हेल्पलाइन नंबर पर मेल भेजा है, तो जैसे ही ये क्लियर होता है, ठीक होता है, आप इसका प्रिंट ले सकते हैं। वैसे इसके होम पेज पर भी यहाँ यूजी NEET 2020 प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक अवेलेबल होगा, या फिर इसकी जो वेबसाइट पर हम यूजी नीट का जो लॉगिन करते हैं वहाँ भी प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ से भी एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करके फिर आप डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर सकते हैं। अभी काफ़ी स्टूडेंट ने यहाँ जो कर्नाटका स्टेट की एप्लीकेशन फॉर्म है इसकी जगह नीट का एप्लीकेशन जो एनटीए ने भरवाया था वो अपलोड कर दिया है, तो उनको भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ये कर्नाटका स्टेट बाद में एक लिंक डालेगा, जब आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई कमी होगी, डॉक्यूमेंट्स अपलोड में कोई कमी होगी तो वो लिंक डालेगा, उस लिंक पर आप दोबारा से डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर पाएंगे। ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ जाने के बाद में होगा और उसके बाद में फाइनल लिस्ट आएगी वेरीफाइड डॉक्यूमेंट्स की। तो इस प्रकार से जो problem आ रही है कर्नाटका स्टेट के एप्लीकेशन फॉर्म में, वो सभी स्टूडेंट के साथ में आ रही है। कोई भी स्टूडेंट अभी तक डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं कर पाया है क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक प्रिंट हुआ नहीं है। तो अगर आपने भी एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड कर दिया है, एनटीए वाला किया है, तो भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। बाद में आपको दोबारा से मौका मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड करने का, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का, तब आप कर सकते हैं। तो अभी वेट करिए, हो सकता है आज 10-11 बजे तक ये लिंक एक्टिवेट हो जाए प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का। तो ये जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक एक्टिवेट होगा आप कर सकते हैं इसमें एप्लीकेशन फॉर्म अपलोड। तो बाकी जानकारी बाकी अपडेट के साथ फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।